Hello everyone, तो नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट करने से पहले क्विक रिवाइज कर लेते हैं कि आपने प्रीवियस लेक्चर में कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो हमने पढ़े थे, तो आपको पता चल जाएगा कि आपने घर पे कितनी प्रैक्टिस की है। तो पहले क्वेश्चन में हमारे पास तीन कंपाउंड है, अमोनियम नाइट्राइट, अमोनियम नाइट्रेट और अमोनियम डाइक्रोमेट। तीनों को अगर हम हीट करते हैं तो उनकी थर्मल डिकम्पोजिशन से क्या बनता है, ये आपको बताना है। सेकंड क्वेश्चन में N2O और NO कैसे हैं, एसिडिक हैं, न्यूट्रल हैं, कलरलेस हैं, कलर्ड हैं। ठीक है, एक से ज़्यादा ऑप्शन आप टिक कर सकते हैं। Third, colour of NO2। Fourth, very pure nitrogen gas is obtained from. Fifth, name three fertilizers that contain nitrogen. Six, paramagnetic oxides of nitrogen are, कि कौन कौन से पैरामैग्नेटिक होते हैं, और सेवन्थ, कौन कौन से डायामैग्नेटिक ऑक्साइड्स हैं। You can just pause the video and take a minute or two to solve the questions. अब चलिए उनके सोल्यूशन देखते हैं। फर्स्ट वन, NH4NO2 को थर्मल डिकम्पोज करने पे N2 plus 2H2O मिलता है। सेकंड, अमोनियम नाइट्रेट को करने पे N2O। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं कि यहाँ NO2 था, यहाँ NO3 है, तो एक ऑक्सीजन एक्स्ट्रा है, इसमें N2 बनता है और इसमें N2O बन जाता है, प्लस 2H2O, बाकी सेम रहेगा। और अमोनियम डाइक्रोमेट में, इसमें भी अमोनियम सॉरी नाइट्रोजन गैस बनती है, plus Cr2O3 solid plus 4H2O। ठीक है, ये चलिए गैसेस फॉर्म में होगा, तो होपफुली गैसेस फॉर्म में ही होंगे वाटर, क्योंकि हीट कर रहे हैं। ठीक है, and Cr2O3 is a green colour solid. और N2O और NO दोनों न्यूट्रल ऑक्साइड होते हैं और दोनों ही कलरलेस होते हैं। कलर ऑफ NO2 क्या है? ब्राउन, या आप बोल सकते हैं reddish brown. Very pure nitrogen is obtained by thermal decomposition of azides. Thermal decomposition of azides, ठीक है, NaN3 या BaN3 twice. Next is name three fertilizers that contain nitrogen. क्या क्या हो सकते हैं? Ammonium sulphate, ammonium phosphate और यूरिया, ठीक है, तीनों बहुत कॉमन है। पैरामैग्नेटिक ऑक्साइड्स ऑफ नाइट्रोजन, यहां आपको याद करना है। देखिए जो NO है नाइट्रिक ऑक्साइड, ठीक है, NO is a paramagnetic oxide, क्योंकि NO में नाइट्रोजन के ऊपर ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है, तो ऑड इलेक्ट्रॉन का मतलब है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो ये पैरामैग्नेटिक है। तो NO और NO2, तो मैंने आपको बताया था कि NO2 में भी ऑड इलेक्ट्रॉन होता है, तो NO and NO2 ये दोनों पैरामैग्नेटिक हैं, बाकी सभी डायामैग्नेटिक हैं। N2O, N2O4, N2O3 और N2O5, ठीक है, ये सभी डायामैग्नेटिक हैं। तो ये हो गया क्विक रिवीजन। अब नेक्स्ट देखते हैं कि नाइट्रिक एसिड की प्रॉपर्टीज और प्रिपरेशन कैसे करेंगे। अब देखिए नाइट्रिक एसिड HNO3 एक स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, और नाइट्रोजन के अगर हम टोटल ऑक्सो एसिड्स की बात करें तो तीन ऑक्सो एसिड्स हैं, H2N2O2 जिसको बोलते हैं hyponitrous acid, this is hyponitrous acid, HNO2 is nitrous acid और third one is nitric acid HNO3। तो इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो नाइट्रिक एसिड है और इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो first is the lab preparation, कि लैब में इसको कैसे प्रिपेयर करते हैं। तो it is prepared by heating KNO3 और NaNO3, ठीक है, तो आप लिख सकते हैं NaNO3 और KNO3 को हीट करेंगे हम कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ, ठीक है, तो इसमें बनेगा आपके पास NaHSO4 या KHSO4 plus HNO3। ये हो गया इसका लैब प्रिपरेशन का मेथड। और इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन होती है बाय ओस्टवाल्ड प्रोसेस। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको याद होना चाहिए कि ओस्टवाल्ड प्रोसेस क्या है, नाइट्रिक एसिड की इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन का प्रोसेस, ठीक है। ओस्टवाल्ड प्रोसेस से हम HNO3 बनाते हैं ऑन अ कमर्शियल स्केल, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या रिएक्शन है, 4NH3 तो अमोनिया गैस प्लस 5 ऑक्सीजन, ये एक specific catalyst that is platinum rhodium gauze पे इसको हम ट्रीट करते हैं एट अराउंड 500 केल्विन और 9 बार प्रेशर। तो ये कन्वर्ट होता है नाइट्रिक ऑक्साइड में, ठीक है, NO gas plus 6H2O gas. अब यहां से ये जो NO generate हुआ है इसको फर्दर ऑक्सीजन के साथ ट्रीट किया जाता है ताकि ये ऑक्सीडाइज हो जाए ऑक्सीजन से NO2 में, और फिर इस NO2 को फर्दर पानी में डिसॉल्व करते हैं और ये पानी में डिसॉल्व करने पे देता है 2HNO3 aqueous plus NO, और यहां से जो NO फिर से जनरेट होगा, इसको क्या करेंगे, इसको वापस रिसाइकल करके यूज कर लिया जाता है, क्योंकि NO process में चाहिए हमें, तो ये जो भी बचेगा NO इसको वापस रिसाइकल करके रिएक्शन में यूज कर लिया जाएगा। ठीक है, अब देखिए, अब ये जो प्रोसेस है इससे HNO3 जो हमें मिलता है एक्वस HNO3, इसको हम डिस्टिलेशन से अप्रॉक्सीमेटली 68% बाय मास, कितना 68% बाय मास तक कंसंट्रेट कर सकते हैं। उसके बाद अगर कंसंट्रेट करना हो तो डिस्टिलेशन से नहीं होगा, फिर आपको कंसंट्रेटेड H2SO4 use करना पड़ेगा, जो उसमें प्रेजेंट मॉइस्चर या वाटर है उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, तो अप टू 68% कंसंट्रेशन डिस्टिलेशन से ही मिल जाती है। उसके ज़्यादा कंसंट्रेट अगर करना हो अप्रॉक्सीमेटली 98% तक, तो हम कंसंट्रेटेड H2SO4 के साथ डिहाइड्रेशन यूज करते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट बात आती है प्रॉपर्टीज की। तो प्रॉपर्टीज HNO3 की पहली चीज तो हमें पता है कि ये एक बहुत स्ट्रॉन्ग एसिड है and this is the structure of HNO3। ठीक है, ये जो oxygen hydrogen oxygen nitrogen bond angle है 102 degree and this bond angle is around 130 degrees. तो ये भी आपको याद नहीं करना है, बस आपको स्ट्रक्चर इसका याद होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए प्रॉपर्टीज की बात करें तो पहला कि normal concentrated HNO3 is colourless, normal, ठीक है, पर it becomes yellow as a result of photochemical decomposition which gives NO2। ठीक है, तो फोटोकेमिकल मतलब लाइट की प्रेजेंस में ये डिकम्पोज कर जाता है जिससे NO2 generate होती है। तो उस रिएक्शन को हम लिख सकते हैं 2HNO3 sunlight that is H nu की प्रेजेंस में 2NO2 plus H2O plus half O2, और NO2 का कलर कैसा होता है, ब्राउन। इसकी वजह से इस सॉल्यूशन का कलर या लिक्विड का कलर धीरे धीरे येलोइश हो जाता है। ठीक है, और कभी कभी आपने एक वर्ड सुना होगा रेड फ्यूमिंग HNO3। Fuming का मतलब उससे फ्यूम्स निकल रही हैं और रेड है। रेड क्यों है? क्योंकि HNO3 sunlight की प्रेजेंस में डिकम्पोज करके NO2 बनाता है, जो कि रेडिश ब्राउन गैस होती है। तो उसकी वजह से अगर उसकी कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाए तो NO2 की कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाए तो कलर येलो से धीरे धीरे रेडिश होने लगता है। ठीक है, नेक्स्ट हमने अभी पढ़ा कि लैब ग्रेड HNO3 जो हमें डिस्टिलेशन से मिलता है ओस्टवाल्ड प्रोसेस में, वो 68% बायोमास होता है, और आगे उसको कंसंट्रेट करना हो तो H2SO4 use करके कर सकते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट is कि एसिड की तरह ये काम तो करता है, तो पानी में डालने पे क्या होगा, देखिए एज ए एसिड ये काम करेगा, तो 2HNO3 पहले H2NO3 positive plus NO3 negative, ठीक है, आप बोलेंगे कि डायरेक्टली क्यों नहीं कर दी H positive plus NO3 negative, पर रियलिटी में ये इस तरह से टूटता है। उसके बाद H2NO3 positive decompose होता है H2O plus NO2 positive में। ठीक है, तो हम बोलते हैं कि 2HNO3 किस में टूटे, NO3 negative, NO2 positive और H2O में। ठीक है, that is clear. अब देखिए, concentrated HNO3 is a strong acid, तो स्ट्रॉन्ग एसिड, ठीक है, और स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट भी है, मतलब अगर आप मेटल्स को इसके साथ रिएक्ट करोगे तो ये उनको ऑक्सीडाइज कर सकता है। तो ये मेटल्स पे अटैक करता है और उनको उनके ऑक्सो एसिड्स में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, सॉरी not metals को, बट ये नॉन मेटल्स को उनके ऑक्सो एसिड में कन्वर्ट करता है और मेटल्स को उनके नाइट्रेट्स में जनरली कन्वर्ट करता है। ठीक है, क्या याद रखेंगे कि कंसंट्रेटेड एसिड जो HNO3 है ये मेटल्स पे अटैक करके उनको उनके नाइट्रेट्स में कन्वर्ट करता है और नॉन मेटल्स को उनके ऑक्सो एसिड्स में या ऑक्साइड्स में कन्वर्ट करता है। अब ये चार नोबल मेटल्स हैं जिन पे HNO3 react नहीं करता, उन पे अटैक नहीं करता। ठीक है, जैसे गोल्ड है, प्लेटिनम है, इरिडियम है और रोडियम है, तो ये नोबल मेटल्स हैं, इनके साथ HNO3 react नहीं करता, बाकी सबके साथ करता है। ठीक है, और कैसे करता है ये भी उसकी कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। जैसे 3 कॉपर प्लस 8 HNO3, ठीक है, अगर हम डाइल्यूट लेते हैं तो ये कन्वर्ट होता है 3 copper nitrate plus 2NO plus 4 H2O। ठीक है, नाइट्रेट तो बना। अब यही कॉपर अगर 4 HNO3 concentrated के साथ रिएक्ट करेगा तो नाइट्रेट तो बनेगा, पर साथ में NO की जगह अब आएगा आपके पास NO2, ठीक है, रेडिश ब्राउन कलर की गैस। तो ये यहां पर डिफरेंस है, ये आपको याद रखना है कि डाइल्यूट लेंगे तो कुछ और रिएक्शन होता है और कंसंट्रेटेड लेते हैं तो कुछ और रिएक्शन होता है। वैसे ही जिंक को अगर हम रिएक्शन इसका देखें तो 4 zinc plus 10 HNO3 dilute, तो ये रिएक्ट करके 4 जिंक नाइट्रेट यहां पर बनाते हैं प्लस 5 H2O plus N2O। और यही जिंक अगर हम कंसंट्रेटेड फॉर्म में लें तो क्या बनेगा, क्या जिंक नाइट्रेट बनेगा? यस, जरूर बनेगा। तो जिंक नाइट्रेट तो बनेगा, साथ में जो गैस है वो चेंज हो जाएगी।
ठीक है, अब N2O की जगह NO2 बनेगा, तो ये डिफरेंस है। ठीक है, तो आप डाइल्यूट ले रहे हैं, कंसंट्रेटेड ले रहे हैं, कैसा टेम्परेचर है, उस पर भी रिएक्शन डिपेंड करता है। ठीक है, अब नेक्स्ट is some metals. देखिए कुछ मेटल्स के साथ तो ये रिएक्ट करके उनके नाइट्रेट बना रहा है। सब मेटल्स लाइक एल्यूमिनियम, ठीक है, chromium and iron are rendered passive. ठीक है, मतलब ये इनके साथ रिएक्शन नहीं करता, तो इनको अगर आप कंसंट्रेटेड HNO3 से ट्रीट करेंगे तो ये उसमें डिसॉल्व नहीं होते। क्यों? क्योंकि इनके सरफेस पे एक ऑक्साइड लेयर बन जाती है due to formation of an oxide layer on the surface. ठीक है, तो जैसे ही HNO3 के साथ ये रिएक्ट करना चाहेंगे भी, उनके सरफेस पे जो ऑक्साइड लेयर बन जाएगी उसकी वजह से रिएक्शन आगे हो नहीं पाएगा। तो नाइट्रिक एसिड इनके साथ रिएक्शन नहीं कर पाता और गोल्ड, प्लेटिनम, इरिडियम और रोडियम पे तो अटैक ही नहीं करता। इन पे अटैक करता है पर इनको डिसॉल्व नहीं कर पाता। ठीक है, और बाकी अगर नॉन मेटल्स के साथ इनका रिएक्शन हम देखें तो देखिए नॉन मेटल्स के साथ भी बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, that is I2 के साथ रिएक्ट करेगा, और ये रिएक्शन आपको सारे लिख के याद तो करने ही पड़ेंगे। तो I2 के साथ रिएक्शन में 2HiO3 plus 10NO2 plus 4H2O और कार्बन के साथ 4HNO3 gives you, तो कार्बन ऑक्सीडाइज हो जाएगा। तो हो क्या रहा है यहाँ पे, HNO3 oxidising agent की तरह काम कर रहा है। I2 की ऑक्सीडेशन स्टेट 0 है, ठीक है, तो ऑक्सीडाइज करके HiO3 में चला गया। अब HiO3 में ये कितना होगा, +5 में ऑक्सीडेशन होगी ना, तो कार्बन ऑक्सीडाइज होके CO2 में चला जाता है, ठीक है, +4NO2, और सल्फर S8 में प्रेजेंट होता है, इसके साथ लगते हैं 48 HNO3 concentrated, और सल्फर ऑक्सीडाइज होके कन्वर्ट होता है H2SO4 में, +48 NO2 plus 16 H2O। तो इनमें आप मेरे को ये बताओ कि जो सबसे कॉमन चीज़ है चारों के चारों रिएक्शन में वो क्या है? P4 भी ऑक्सीडाइज होके 4H3PO4 that is phosphoric acid में कन्वर्ट हो रहा है, तो ये तो रिएक्शन हो गया, ये आप अगर 2-3 बार लिखेंगे तो आपको याद हो जाएगा। I2 से बना HiO3, carbon से बना CO2, sulphur से बना H2SO4, phosphorus से बना फॉस्फोरिक एसिड। NO2 सब में कॉमन है, सब में साथ में NO2 बन रहा है, ठीक है। तो ये आप याद रखते हैं कि ऑक्साइड नाइट्रोजन का कौन सा बनता है, NO2, ठीक है। अब देखिए next is the brown ring test, बहुत इंपॉर्टेंट टेस्ट है। तो ब्राउन रिंग टेस्ट करते किसके लिए हैं? It is a test for nitrates, ठीक है। नाइट्रेट आयन मतलब NO3 negative अगर किसी सॉल्यूशन में प्रेजेंट है तो उसको कंफर्म करने के लिए कि हाँ वो वहां पे है, ये टेस्ट किया जाता है, ठीक है, ब्राउन रिंग टेस्ट। तो इसमें क्या होता है, यहां पे हम सबसे पहले क्या लेंगे, एक सॉल्यूशन जिसमें हमें लगता है कि शायद उसमें नाइट्रेट प्रेजेंट हैं। This solution contains NO3 negative, ठीक है। तो सॉल्यूशन में सबसे पहले क्या करना है आपको, add dilute ferrous sulphate FeSO4, ठीक है। Second, add concentrated H2SO4 along the sides, मतलब साइड से डालना है धीरे धीरे से, मतलब इसको टिल्ट करके, टेस्ट ट्यूब को टेढ़ा करके धीरे धीरे से H2SO4 carefully उसमें ऐड करना है, ठीक है। तो पहले डाइल्यूट FeSO4, उसके बाद कंसंट्रेटेड H2SO4 डाल दिया। अब इसके बाद अगर रिएक्शन होता है तो there will be a brown ring formed at the interface between the solution and H2SO4 layers. तो यहाँ कहीं आपका एक ब्राउन रिंग बनना चाहिए, ठीक है। तो this is a brown ring. कहाँ बनता है? इंटरफेस पे। किसके इंटरफेस पे? सॉल्यूशन और H2SO4 की जो लेयर आएगी उनके बीच में बनता है, ठीक है। अब देखते हैं इसके रिएक्शन, इसमें रिएक्शन क्या होगा। देखिए जो NO3 negative present अगर होंगे, FeSO4 आपने डाला है उसमें Fe2 positive मिलेगा, तो एसिडिक सॉल्यूशन है क्योंकि H2SO4 भी डाला है हमने, तो ये कन्वर्ट होगा पहले NO plus 3 Fe3 positive plus 2 H2 में, तो मतलब Fe2 positive को हम ऑक्सीडाइज कर दे रहे हैं Fe3 positive में, तो आयरन 2 पॉजिटिव ऑक्सीडाइज हो रहा है, तो मतलब नाइट्रेट को ये रिड्यूस कर रहा है, तो मतलब nitrate ions are being reduced to nitric oxide.
ये रिडक्शन हो रही है, ठीक है। अब इसके बाद जो Fe2 positive थे कुछ प्रेजेंट सॉल्यूशन में, ठीक, क्योंकि सारे के सारे तो ऑक्सीडाइज नहीं हो जाएंगे, तो अभी भी जो सॉल्यूशन में प्रेजेंट थे वो वाटर के साथ कॉम्प्लेक्स बना के बैठे थे, H2O6 2 positive. अब ये जो नाइट्रिक ऑक्साइड बना NO, इसके साथ ये बनाते हैं FeH2O5 NO 2 positive plus H2O। ये वाला जो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड है इसका कलर है ब्राउन और इसकी वजह से ब्राउन रिंग मिलता है। तो आपको क्या याद रखना है, this is a test for nitrates. पहली चीज, नाइट्रेट्स पहले स्टेप में नाइट्रिक ऑक्साइड में रिड्यूस हुए, फिर वो नाइट्रिक ऑक्साइड आयरन के साथ कंबाइन करके ये कॉम्प्लेक्स बना रहा है जो ब्राउन कलर का होता है। और brown ring is formed at the interface between the solution and the H2SO4 layer. ठीक है, याद रह जाएगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका जो क्वालिटेटिव एनालिसिस है, ठीक है, सॉल्ट एनालिसिस आपने पढ़ा होगा, तो वहां पर ये ब्राउन रिंग टेस्ट आपको करना पड़ेगा, ठीक है, एग्जैक्टली याद करना पड़ेगा, बहुत इंपॉर्टेंट भी है। ओके, तो that completes our nitrate acid part. अब नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं विद the phosphorus. देखिए फॉस्फोरस एक बहुत ही रिएक्टिव एलिमेंट है, क्योंकि और इसका एक यूज़ तो है मैच बॉक्स में, ठीक है। फर्स्ट डायग्राम में आप देख सकते हैं कि मैच बॉक्स, इसमें माचिस बनाने में रेड फॉस्फोरस को यूज़ किया जाता है, तो डेफिनेटली ये एक डे टू डे लाइफ का यूज़ होने वाला प्रोडक्ट है। और दूसरे डायग्राम में आप देख सकते हैं this is the explosion और the burning of white phosphorus. तो वाइट फॉस्फोरस जो है बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है और थोड़ा सा भी अगर इसको इग्निशन या स्पार्क मिल जाए तो ये बहुत ही एक्सोथर्मिक रिएक्शन के साथ जलता है, ठीक है। तो वाइट फॉस्फोरस को वर्ल्ड वॉर में बॉम्ब में यूज़ किया जाता था, क्योंकि अगर एक बार आप कहीं वाइट फॉस्फोरस का बॉम्ब फेंक दें तो ये आसपास एक बार इसका इग्निशन स्टार्ट हो जाएगा तो ये आसपास कोई भी फ्लेमेबल चीज़ होगी उसको भी साथ में जला देगा। तो इसके बहुत ही ज़्यादा गंदे इफेक्ट्स हैं जो भी एक बार इग्निशन इसका स्टार्ट होता है, ठीक है। तो फॉस्फोरस की अगर हम बात करें तो फॉस्फोरस के बहुत सारे एलोट्रॉप्स हैं, ठीक है, it has many allotropes, but white, red और ब्लैक ये तीन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वंस हैं, ठीक है। और इनके अगर स्टेबिलिटी ऑर्डर देखें कि सबसे स्टेबल कौन है, तो ब्लैक सबसे स्टेबल है, मतलब ब्लैक नॉर्मली रिएक्ट नहीं करता, उससे कम स्टेबल है रेड, और सबसे अनस्टेबल है वाइट या इसको येलो फॉस्फोरस भी बोलते हैं। तो ये स्टेबिलिटी ऑर्डर है। रिएक्टिविटी ऑर्डर इसका बिल्कुल रिवर्स हो जाएगा, ठीक है, कि वाइट सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है और सबसे कम रिएक्टिव होगा ब्लैक फॉस्फोरस।
अब फॉस्फोरस को अगर ऑब्टेन करना हो तो फॉस्फोरस को हम कैसे एलिमेंटल स्टेट में ऑब्टेन करते हैं, तो it is attained by और obtained by reduction of phosphide rock, ठीक है, सॉरी फॉस्फेट रॉक। तो फॉस्फेट रॉक्स की रिडक्शन से ये बनता है, ठीक है। अब रिडक्शन के लिए किसको यूज करेंगे, तो रिडक्शन के लिए कार्बन एक अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है विद सिलिका, तो SiO2 this is silica and coke, coke means carbon, ठीक है। तो कैल्शियम फॉस्फेट की रॉक्स को सिलिका और कोक के साथ रिड्यूस करते हैं, जिसमें हमें फॉस्फोरस एलिमेंटल स्टेट में मिल जाता है और calcium silicate as a by product और कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। तो ये आपके ncert में मेंशन नहीं है, बट आपको याद होना चाहिए कि किससे हमें एलिमेंटल फॉस्फोरस मिला था, फॉस्फेट रॉक की रिडक्शन से। अब स्टार्ट करते हैं first allotrope, that is white phosphorus. देखिए white phosphorus it consist of a discrete P4 molecules. यहां पर इस डायग्राम में देखिए एक फॉस्फोरस का एटम, दूसरा फॉस्फोरस का एटम, तीसरा एटम और ये फोर्थ एटम। अब ये सभी आपस में कनेक्टेड हैं, ये दो भी आपस में कनेक्टेड हैं, ये दो आपस में कनेक्टेड हैं, ये दो कनेक्टेड हैं, ये भी कनेक्टेड हैं और ये दो भी कनेक्टेड हैं, ठीक है, और ये वाला बॉन्ड भी है। तो ये जो एक बॉन्ड है, ये एक बॉन्ड 60 डिग्री का है, तो ऑब्वियसली बात है कि दूसरा वाला बॉन्ड भी 60 डिग्री का होगा, ठीक है, ये वाला बॉन्ड भी 60 डिग्री का होगा। तो व्हाइट फॉस्फोरस कैसे एग्जिस्ट करता है? सिंगल सिंगल P4 का मॉलिक्यूल, मतलब ऐसा एक P4 का मॉलिक्यूल होगा, ऐसा ही एक और P4 का मॉलिक्यूल होगा। अब क्योंकि दो P4 molecules के बीच में कोई बॉन्डिंग नहीं है या कोई स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव फोर्स नहीं है, इसीलिए व्हाइट फॉस्फोरस का जो बॉइलिंग पॉइंट होंगे वो भी काफ़ी कम होते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि एक ये P4 unit हो गया, ऐसा एक और यूनिट होगा इसके पड़ोस में, तो उन दोनों के बीच में कोई स्ट्रॉन्ग अट्रैक्टिव फोर्स नहीं है, जिसकी वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट भी कम होता है, ठीक है। और सेकेंडली ये जो 60 डिग्री का एंगल है बहुत छोटा एंगल है। 60 डिग्री का मतलब है कि काफ़ी ज़्यादा इसमें एंगुलर स्ट्रेन होगा, ठीक है। नॉर्मली जब भी आपने देखा है कि अगर हम CH4 का स्ट्रक्चर देखें, NH3 का देखें, तो टेंडेंसी ये होती है कि अगर चार बॉन्ड बन रहे हैं तो वो चारों बॉन्ड टेट्राहेड्रल अरेंजमेंट में बने, जिसका एंगल 109.5 डिग्री होना चाहिए, क्योंकि यही सबसे स्टेबल एंगल है। अब इस एंगल से अगर आप आगे चले जाएंगे तब भी स्ट्रेन आ जाएगा, ठीक है, और अगर इस एंगल से एंगल छोटा हो गया तब भी रिपल्शंस की वजह से स्ट्रेन आ जाएगा। तो जब भी हम टेट्राहेड्रल बॉन्ड एंगल से बहुत दूर होते हैं, जितना ज़्यादा उसमें डेविएशन रहेगी उतना स्ट्रेन आता रहेगा। ओके, तो देखिए अब white phosphorus translucent white waxy solid है, अपीयरेंस पॉइजनस है, ठीक है। और जब अर्ली डेज में जब फास्फोरस डिस्कवर हुआ था तो फास्फोरस को माइनिंग करके निकालते थे, तो जो वर्कर्स इसकी माइनिंग में काम करते थे उन्हें इसकी पॉइजनस नेचर का तो किसी को भी उस समय पता नहीं था, तो इसकी वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्थ प्रॉब्लम्स होती थी, बहुत सीरियस, ठीक है। One very severe health problem is phossy jaw, ठीक है, जिसमें आपका पूरा पूरा जो जबड़ा है वो मतलब डैमेज हो जाता है, धीरे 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 डिटीरियोरेट होता जाता है, ठीक है, that is called phossy jaw. Then it is insoluble in water, it glows in dark, ठीक है। व्हाइट फॉस्फोरस हमने कहा सबसे ज़्यादा रिएक्टिव है, मतलब इसको आप एयर की प्रेजेंस में छोड़ दें तो ये ग्लो करता है, मतलब थोड़ा थोड़ा एयर के साथ रिएक्ट करता है, तो अगर आप अंधेरे में देखेंगे तो इसमें ग्लो दिखेगा। इस ग्लोइंग प्रॉपर्टी को बोलते हैं केमी ल्यूमिनेसेंस। अब मोस्ट रिएक्टिव एलोट्रॉप है। अब ये मोस्ट रिएक्टिव है क्यों, इसका रीजन किस में होना चाहिए, इसके स्ट्रक्चर में, क्योंकि किसी भी कंपाउंड की रिएक्टिविटी का जो रीजन है वो उसके स्ट्रक्चर में होता है, ठीक है, कि उस स्ट्रक्चर में जो बॉन्ड्स हैं क्या वो वीक हैं, क्या उनमें स्ट्रेन बहुत ज़्यादा है। तो इसके स्ट्रक्चर में हमने क्या पढ़ा अभी कि 60 डिग्री एंगल की वजह से इसमें स्ट्रेन क्या है, काफ़ी ज़्यादा है, तो इस स्ट्रेन की वजह से ही ये बहुत ज़्यादा रिएक्टिव होता है, ठीक है। तो हम बोलते हैं कि most reactive allotrope due to angular strain, ठीक है, angular strain in the P4 molecule, ठीक है। आप यहां पर मेंशन कर सकते कि angle is equal to 60 degree. तो इसका जो रिएक्शन होगा विद एयर, ठीक है, तो एयर के साथ इसका जो रिएक्शन है जिसमें हमने कहा ये ग्लो करता है, that is P4 plus 5O2 gives you P4O10। तो P4O10 की डेंस वाइट फ्यूम्स होती हैं, ठीक है, डेंस वाइट फ्यूम्स, तो मतलब जब ये एयर में रिएक्ट करेगा तो डेंस वाइट फ्यूम्स देगा P4O10 की। सेकेंड रिएक्शन इसके लिए है कि अगर हम इसका रिएक्शन करवाते हैं NaOH के साथ, ठीक है, P4 plus 3 NaOH plus 3 H2O, तो ये फॉस्फोरस का हाइड्राइड बनाता है, that is PH3 plus 3 NaH2 PO2, that is sodium hypophosphite, ठीक है, this is sodium hypophosphite.
ठीक है, और ये क्या है PH3, this is called phosphine. ठीक है, नेक्स्ट अब इसको हम पढ़ेंगे आफ्टर the allotropes. तो इतना क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट मूव करते हैं toward the red phosphorus allotrope. तो देखिए रेड फॉस्फोरस कहाँ यूज हुआ था? मैच बॉक्स में। अब रेड फॉस्फोरस की जो बॉन्डिंग अरेंजमेंट है वो थोड़े से डिफरेंट है। देखिए यहाँ पर एक P4 block है, वो दूसरे से कनेक्टेड है, वो आगे कनेक्टेड है, वो आगे कनेक्टेड है, तो लॉन्ग चेन स्ट्रक्चर यहाँ पर बन रहा है। ये दोनों फॉस्फोरस आपस में कनेक्टेड नहीं है। ठीक है, तो हम बोलते हैं कि ये वाला जो बॉन्ड था ये इसमें प्रेजेंट नहीं है, ये बॉन्ड टूट के ये बाहर की तरफ चला गया। ठीक है, कि ये वाला जो यहाँ पर जो ये बॉन्ड बन रहा था इन दोनों के बीच में, ये बॉन्ड टूट के इस वाले फॉस्फोरस ने भी दूसरी तरफ बॉन्ड बना लिया और इस वाले फॉस्फोरस ने भी दूसरी तरफ बॉन्ड बना लिया। ठीक है, तो इसकी वजह से क्या हुआ, जो एंगल स्ट्रेन था वो थोड़ा कम हो गया, और एंगल स्ट्रेन कम हो जाएगा तो रिएक्टिविटी भी कम हो जाएगी। तो रेड फॉस्फोरस पे आप बोल सकते हैं कि it consist of a chain of P4 molecules. Next is the properties. तो रेड फॉस्फोरस में आपको क्या क्या याद करना है, बस यही सारे पॉइंट्स हैं। ठीक है, बहुत ज़्यादा रिएक्शंस सिलेबस में नहीं है कि रेड फॉस्फोरस और वाइट के अलग अलग रिएक्शंस क्या हैं। तो वाइट फॉस्फोरस को अगर हम 573 केल्विन पे हीट करते हैं इनर्ट एटमॉस्फेयर में, तब ये कुछ दिनों के बाद जाके रेड फॉस्फोरस में कन्वर्ट होता है, और उसको हम हीट करते हैं हाई प्रेशर के अंडर तो वो अलग अलग ब्लैक फॉस्फोरस के फेज बनाता है, क्योंकि ब्लैक फॉस्फोरस भी एक ही वैरायटी नहीं है, ब्लैक फॉस्फोरस के भी डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ हैं। ठीक है, तो रेड फॉस्फोरस को हीट करने पे वो अलग अलग फेजेस बनाता है ब्लैक फॉस्फोरस के। Second is this is odourless, non poisonous and insoluble in water. तो वाइट फॉस्फोरस क्या था, वो भी इनसॉल्युबल था वाटर में एंड that was poisonous. अब next is much less reactive than white phosphorus. ये हमें पता है क्यों, because less angle strain. ठीक है, एंगल स्ट्रेन यहाँ पे कम हो गया है। अब आपसे मैं क्वेश्चन पूछता हूं कि रेड फॉस्फोरस का बॉइलिंग पॉइंट वाइट फॉस्फोरस के कंपैरिजन में कैसा होना चाहिए, हाई होना चाहिए या लो होना चाहिए? तो अगर आप सोचें यहाँ पे कि वाइट फॉस्फोरस में तो एक सिंगल P4 unit था, दूसरा P4 unit अलग है, उन दोनों के बीच में कोई अट्रैक्शन या बॉन्डिंग नहीं है, पर यहाँ पे P4 units आपस में इन बॉन्ड्स के थ्रू, इस बॉन्ड के थ्रू कनेक्टेड हैं। तो अगर आपको बॉयल करके इनको अलग अलग करना है, ठीक है, तो आपको ये बॉन्डिंग तोड़नी पड़ेगी। तो ये बॉन्डिंग तोड़ने में ज़्यादा एनर्जी लगेगी रेड फॉस्फोरस के केस में, जबकि वाइट फॉस्फोरस के केस में ऐसी कोई बॉन्डिंग नहीं है। तो इसका मतलब रेड फॉस्फोरस का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो डेफिनेटली वाइट से तो ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। Next is it is stable in air. जैसे वाइट फॉस्फोरस ग्लो करता है केमिल्यूमिनेसेंस प्रॉपर्टी, तो वो इसमें नहीं है, ठीक है। ये स्टेबल है एयर में, एयर में कोई ग्लो ये नहीं करता। And it reacts with oxygen only above 400 degree Celsius, उसके नीचे ये स्टेबल है। And use in the match box, ये हम जानते हैं। अब नेक्स्ट आ जाता है ब्लैक फॉस्फोरस। तो ब्लैक फॉस्फोरस का जो स्ट्रक्चर है वो ncert के सिलेबस में या आपके सिलेबस में तो नहीं है, तो बट स्टिल इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है जिसमें हेक्सागोनल रिंग्स बने होते हैं। तो फॉस्फोरस आपस में सभी कनेक्टेड हैं और यहां पर देखिए एंगल स्ट्रेन बहुत कम है, ठीक है ना। रेड फॉस्फोरस में फिर भी एंगल स्ट्रेन थोड़ा था, इसमें ये एंगल्स क्या हैं, ऑलमोस्ट हम बोलते हैं कि ये अभी दिखाई तो दे रहा है कि 120 डिग्री के आसपास है, पर 120 डिग्री नहीं है, ये 120 से डिफरेंट है। पर इतना बोलते हैं कि टेट्राहेड्रल एंगल से बहुत ज़्यादा डिफरेंट ये नहीं होंगे, टेट्राहेड्रल एंगल के काफ़ी क्लोज होंगे। तो इसलिए एंगल स्ट्रेन कम होने की वजह से या मिनिमम होने की वजह से black phosphorus is the least reactive, ठीक है, आप इसको बोलते हैं लीस्ट रिएक्टिव एलोट्रॉप, ठीक है। और ब्लैक फॉस्फोरस के दो फॉर्म्स होते हैं, एक अल्फा ब्लैक और एक बीटा ब्लैक। अल्फा ब्लैक की प्रेपरेशन और बीटा की प्रेपरेशन ये आपको दोनों याद करने हैं कि रेड फॉस्फोरस को 803 केल्विन पे हीट किया तो अल्फा, और वाइट फॉस्फोरस को 473 kelvin with high pressure heat किया तो बीटा ब्लैक। बस इतना ही आपको ब्लैक फॉस्फोरस में याद करना है। अब देखिए next category is the phosphine. तो फॉस्फीन क्या है? It is the hydride of phosphorus, PH3, ठीक है। और हाइड्राइड की स्टेबिलिटी अगर हम रिवाइज करें तो हाइड्राइड्स की स्टेबिलिटी डाउन the group, मतलब NH3, PH3, AsH3, इन सब की स्टेबिलिटी डाउन the group बढ़ती है या कम होती है? तो I think down the group कम होती है, क्योंकि बॉन्ड लेंथ बढ़ती जाती है। बॉन्ड लेंथ मतलब जैसे NH का बॉन्ड है, फिर PH bond है, फिर ASH bond है, तो ये बॉन्ड लेंथ धीरे धीरे बड़ी होती जा रही है। बॉन्ड जितना लंबा होगा उतना ही वीक होगा, इजीली टूट जाएगा। तो thermal stability of hydride decreases down the group, ठीक है, हम रिवाइज कर लेते हैं इसको। नेक्स्ट देखिए, this is the structure of phosphine. तो जैसे NH3 का स्ट्रक्चर था, वैसे फॉस्फोरस के ऊपर एक लोन पेयर है और 3 हाइड्रोजन से कनेक्टेड है। पर NH3 में जो बॉन्ड एंगल था वो 107.8 डिग्री था, यहाँ पर बॉन्ड एंगल 93 डिग्री, मतलब बहुत ज़्यादा डेविएशन है। इतनी ज़्यादा डेविएशन नॉर्मली नहीं आती। क्या आप बोलेंगे सर वहाँ पर तो नाइट्रोजन था, यहाँ पर फॉस्फोरस है, तो ऑब्वियस सी बात है कि कुछ डिफरेंस तो रहेगा कि नाइट्रोजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, पर इतना बड़ा गैप बॉन्ड एंगल में सिर्फ एलिमेंट चेंज करने से नहीं आता। ठीक है, तो इसके बारे में एक जो थ्योरी है वो ये है कि PH3 में ये जो 93 डिग्री का बॉन्ड एंगल है, जो कि अमोनिया में 107.8 डिग्री का होता है, ये सजेस्ट ये करता है कि फॉस्फोरस sp3 orbital नहीं यूज कर रहा, मतलब फॉस्फोरस की हाइब्रिडाइजेशन यहाँ पर sp3 नहीं है, बल्कि ये प्योर p orbitals use कर रहा है, मतलब यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन ऑलमोस्ट हो ही नहीं रही है। ठीक है, तो ये आप एक इंटरेस्टिंग पॉइंट आपके लिए एक्स्ट्रा आपके सिलेबस से आप समझ सकते हैं कि PH3 में sp3 hybrid orbitals नहीं यूज होते, phosphorus pure p orbitals use करता है। ठीक है, बाकी तो प्रॉपर्टीज हैं। देखिए, phosphine is a colourless highly poisonous gas और जिसकी रॉटन फिश की स्मेल होती है। अब कैसी होती है ये तो आप जब लैब में इसको प्रिपेयर करेंगे तभी आप एक्सपीरियंस कर पाएंगे। And it's a covalent molecule with pyramidal structure. तो पिरामिडल स्ट्रक्चर है क्योंकि पिरामिड में ऐसे ये तीन पिरामिड की तरह काम कर रहे हैं और इसके ऊपर ये जो लोन पेयर है, लोन पेयर को काउंट नहीं किया जाता। ठीक है ना, जब भी स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो स्ट्रक्चर डिफाइन होता है सिग्मा बॉन्ड से, लोन पेयर से नहीं डिफाइन होता। तो ये पिरामिडल स्ट्रक्चर है जिसके पिरामिड के टॉप पे फॉस्फोरस है और तीन नीचे बेस में हाइड्रोजन लगे हुए हैं। ठीक है, और कोवेलेंट मॉलिक्यूल है। Then it is non flammable when pure. तो प्योर फॉस्फीन अगर आपके पास होगी तो वो फ्लेमेबल नहीं है, पर क्योंकि ये धीरे धीरे डिकम्पोज करती जाती है, कन्वर्ट होती जाती है P2H4 में या P4 के वेपर्स में, उनकी वजह से ये फ्लेमेबल बन जाती है, क्योंकि P4 normally react करता है एयर के साथ। ठीक है, तो when pure it is non flammable but it becomes flammable due to the presence of P2H4 और P4 vapours. अब इस चीज़ को सॉल्व करने के लिए कि अगर फ्लेमेबल बन गई है या ये जो P2H4 और P4 आ गए हैं इनको कैसे हटाया जाए, ठीक है, तो these impurities are removed by, तो पहले हम क्या करते हैं, इस सबको HI that is hydrogen iodide में एब्जॉर्ब करवाते हैं। ठीक है, तो first thing is absorbed in HI, ठीक है, उससे क्या बनेगा, उससे बनता है PH4I, ठीक है, फॉस्फोनियम आयोडाइड। तो ये बना, इसको हम लिख सकते हैं this is phosphonium iodide, ठीक है, HI में डिसॉल्व करने पे बन गया। अब सेकंड स्टेप में क्या करना है, इसको ट्रीट करना है KOH के साथ। तो KOH के साथ ट्रीट करने पे ये KI plus H2O plus PH3 बना देता है। मतलब जो आपका P2H4 था वो हमने वापस PH3 में कन्वर्ट कर दिया। कैसे, पहले HI में एब्जॉर्ब कराया जिससे PH4I बना, उसको फिर KOH से ट्रीट किया जिसमें KI plus H2 plus PH3 बन गया, ठीक है। तो this is how we can remove these impurities. अब देखिए नेक्स्ट is the preparation कि कैसे कैसे हम फॉस्फीन बना सकते हैं। First method is Ca3P2, तो कैल्शियम फॉस्फाइड को पानी के साथ ट्रीट किया तो सिंपली हाइड्रोलिसिस यहाँ पे हो रहा है। तो कैल्शियम, देखिए यहाँ पर कैल्शियम पे क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा, और फॉस्फोरस पे क्या होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। तो वाटर को अगर आप तोड़ेंगे तो वाटर कैसे टूटता है, H positive और OH नेगेटिव में। तो कैल्शियम पॉजिटिव है, ये नेगेटिव पार्ट ले लेगा, फॉस्फोरस नेगेटिव है, ये पॉजिटिव पार्ट ले लेगा, ठीक है। तो कैल्शियम के साथ आ गया OH, तो CaOH twice plus PH3, ठीक है। वैसे ही कैल्शियम फॉस्फाइड को HCl से ट्रीट करेंगे तो वही नेगेटिव पार्ट चला जाएगा कैल्शियम के पास और पॉजिटिव पार्ट चला जाएगा फॉस्फोरस के पास, तो CaCl2 plus PH3। ये रिएक्शन देखिए याद करने के अलग अलग आप तरीके ढूंढ सकते हैं कि शायद ऐसा होगा वैसा होगा, पर रियलिटी में इनऑर्गेनिक chemistry में प्रिडिक्ट करना कि दो चीज़ें कंबाइन करके क्या एग्जैक्टली बनाएंगी ये हम नहीं कर सकते जब तक आप उस रिएक्शन को लैब में ना परफॉर्म करो, ठीक है। तो prediction is not a part of science, ठीक है। हाँ, थ्योरीज के बेस पे आप जनरली बोलते हो कि ऐसा बनना चाहिए, पर अनलेस अनटिल आप उस चीज़ को लैब में प्रूव करो कि सच में ऐसा बनता है या नहीं, आप उसको मान नहीं सकते। तो ये रिएक्शन आपको याद ही करने पड़ते हैं। हाँ, याद करने के लिए आप नई नई ट्रिक्स ढूंढ सकते हैं कि हाँ सर इसने शायद इस पर अटैक किया होगा, ठीक है। बट आपको लिख लिख के प्रैक्टिस करना है, पढ़ के याद नहीं होती कोई भी चीज़, लिख के ही याद होगी। And third is the lab preparation. तो लैब में P4 plus NaOH plus CH3 3H2O, तो ये हमने अभी प्रीवियस वाइट फॉस्फोरस के केस में पढ़ा था यही रिएक्शन कि P4 को NaOH और H2O से ट्रीट किया तो phosphine gas plus sodium hypophosphite, ठीक है, क्या नाम था इसका, सोडियम हाइपोफॉस्फाइट बना। एंड फोर्थ is 4H3PO3, मतलब फॉस्फोरस एसिड को हीट करेंगे तो H3PO4 phosphoric acid plus PH3 बनाता है। तो ये चार आपके मेन प्रेपरेशन के रिएक्शंस आगे, ठीक है, इनको लिख लो। And next is the reactions कि फॉस्फीन आगे कैसे कैसे रिएक्ट करता है। तो देखिए 4PH3 In the absence of air, ठीक है, 440 डिग्री सेल्सियस, तो ये एब्सेंस ऑफ एयर स्पार्क देने पे डिकम्पोज कर रहा है P4 + 6H2 में, और ठीक है, मतलब एब्सेंस ऑफ एयर में स्पार्क दिया तो डिकम्पोज हुआ, फॉस्फोरस अलग हो गया, हाइड्रोजन अलग होगी। सेकंड, एयर के साथ ट्रीट करेंगे 2PH3 + 4O2, तो एयर के साथ ये बर्न करता है to give P2O5 + 3H2O, ठीक है। HNO3 से ट्रीट करेंगे तो P2O5 + 16NO2 + H2O, copper sulphate और HgCl2 से ट्रीट किया तो कोरस्पॉन्डिंग फॉस्फाइड्स बन गए, ठीक है। तो कॉपर सल्फेट के केस में क्या बना, उसका कोरस्पॉन्डिंग फॉस्फाइड, ओके, और HgCl2 के केस में भी उसका कोरस्पॉन्डिंग फॉस्फाइड बन गया। तो ये दो रिएक्शन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ओके। और अगर हम बेसिसिटी की बात करें तो फॉस्फीन की बेसिसिटी कैसी होनी चाहिए, क्या ये बेसिक होना चाहिए जो PH3 है? तो आप बोलेंगे यस, क्योंकि फॉस्फोरस के ऊपर एक लोन पेयर है तो बेसिक तो होना चाहिए, पर कितना बेसिक होगा, अमोनिया से ज़्यादा बेसिक है या अमोनिया से कम बेसिक है? तो हम बोलते हैं कि सर अमोनिया से तो कम ही बेसिक होगा। क्यों? क्योंकि NH3 में ये लोन पेयर एक छोटे नाइट्रोजन के ऊपर अवेलेबल है। छोटी जगह में लोन पेयर होने का मतलब है कि चार्ज डेंसिटी बहुत ज़्यादा है, चार्ज बहुत डेंस है। फॉस्फोरस का साइज बहुत बड़ा है तो उस पर जो लोन पेयर होगा वो उतना डेंस नहीं होगा चार्ज, तो ज़्यादा चार्ज डेंसिटी का मतलब है ज़्यादा बेसिसिटी, तो बेसिसिटी NH3 की ज़्यादा है, PH3 की काफ़ी कम है। तो आप यहाँ ऐड कर सकते हैं कि PH3 is weakly basic, ठीक है, और बेसिक अगर वीकली भी होगा तब भी वो एसिड के साथ तो रिएक्ट उसको करना चाहिए। तो PH3 plus HBr क्या बनाएगा, एसिड प्लस बेस क्या बनाता है, सॉल्ट, ठीक है। तो PH4Br मतलब PH4 positive और Br negative, इस तरह का कंपाउंड यहाँ पे बनेगा, ओके। अब नेक्स्ट आपके लिए एक छोटा सा होमवर्क है, आपको पता करना है what is Holmes signal, ठीक है। आपकी बुक्स में दिया गया है यूजेस में कि spontaneous combustion of phosphine is technically used in Holmes signals. तो होम सिग्नल्स क्या होते हैं, कैसे ये बनते हैं, उसमें क्या रिएक्शन होता है, इसको आप थोड़ा सा ढूंढ के आओ, ठीक है। तो फिर नेक्स्ट सेशन में हम इसको डिस्कस करेंगे कि what are Holmes signal, ठीक है। So that is all, thank you.